वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, exam preparation के यूट्यूब चैनल पर मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की क्लास में हम लोग इंडियन POLITY के क्वेश्चंस कंटिन्यू करने वाले हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस देखे थे, आज उनसे आगे के प्रश्नों को देखेंगे। इससे पहले इस रात को नौ बजे वाली क्लास में हम लोगों ने साइंस के फाइव हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, ज्योग्राफी के सॉल्व हो चुके हैं, हिस्ट्री के भी और POLITY का पार्ट फर्स्ट हो चुका है। सेकेंड पार्ट स्टार्ट किया जिसमें टॉप फाइव हंड्रेड mcqs और सॉल्व करने वाले हैं। आई होप आपको ये क्लास पसंद आएगी। वीडियो को ध्यानपूर्वक पूरा देखिए। आपको इसकी pdf प्राप्त करनी है, अदर कोई कोर्स ज्वाइन करना है, चाहे आप UPPSC से रिलेटेड UPPCS की प्रिपरेशन कर रहे हैं, R O A R O re-exam देने वाले हैं, बीईओ की वैकेंसी आ रही है उसके लिए, या अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जिसमें भी जीएस के ये सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, उन सभी के प्रिपरेशन के लिए आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आप दिए गए नंबर्स पे कॉल या मैसेज करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अदरवाइज़ आपको गूगल प्ले स्टोर से study for civil services का ऐप डाउनलोड करना है और कोर्सेज़ की जानकारी वहां पर दी गई है। आप जिस भी कोर्स को परचेज़ करना चाहते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन देखते हुए, आपको डेमो भी दिया गया उसमें, उसको देखते हुए ज्ञान सर कूपन कोड है अप्लाई करेंगे, ट्वेंटी परसेंट का तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा। इसमें आप देखेंगे फुल स्टडी मटेरियल दिया जा रहा है जो आपके सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, pdf नोट्स है, डेली प्रैक्टिस कराई जाती, पेड क्विज है, टेस्ट सीरीज है जो आपके लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न को फॉलो करती है। आपके सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट पैटर्न को देखते हुए ही ये कोर्स डिज़ाइन किया गया है। आप जिस भी कोर्स को परचेज करेंगे कूपन कोड अप्लाई करना मत भूलिएगा, ज्ञान सर का ट्वेंटी परसेंट का आपको तुरंत डिस्काउंट मिल जाएगा। सिलेक्शन के लिए जितना भी मटेरियल इंपॉर्टेंट होता है वो सब दिया गया है कोर्स में। आप बिना देर के study for civil services को फॉलो कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सबसे ज़्यादा दिए जाते हैं। बिना पेड कोर्स ज्वाइन किए भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। उसके लिए आपको यूट्यूब चैनल फॉलो करना है, study for civil services का प्लेलिस्ट बनाई गई है। आप जिस भी कोर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं और आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं। चलिए बिना देर के आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। अब तक थ्री हंड्रेड क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं इस सीरीज़ में। POLITY के पार्ट सेकंड जो है, या पार्ट फर्स्ट बोल लीजिए, पार्ट सेकंड पहले कराया था। तो थ्री हंड्रेड फर्स्ट क्वेश्चन है, लोकपाल संस्था के निर्माण की अनुशंसा सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए दूसरा विधि आयोग के द्वारा, ऑप्शन बी है योजना आयोग के द्वारा, ऑप्शन सी पहला वित्त आयोग, या फिर ऑप्शन डी है पहला प्रशासनिक सुधार आयोग। इसका राइट आंसर है option D first administrative reforms commission के द्वारा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। थ्री हंड्रेड सेकेंड क्वेश्चन है, सही कथन का चयन कीजिए। दोनों कथन पहले तो देखिए। पहला कथन है लोकपाल में एक अध्यक्ष और अधिकतम पांच सदस्य होते हैं। सेकंड स्टेटमेंट है लोकपाल के प्रशासनिक व्यय भारत के संचित निधि पर भारित होते हैं। ऑप्शन देख करके बताना है कौन से स्टेटमेंट आपको करेक्ट दिए गए हैं।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, अर्थात लोकपाल में एक अध्यक्ष और अधिकतम पाँच सदस्य होते हैं और लोकपाल के जो प्रशासनिक व्यय हैं वो भारत की संचित निधि पर भारित नहीं होते। थ्री हंड्रेड थर्ड क्वेश्चन है, भारत में सुरक्षा पर कैबिनेट समिति सीसीएस की अध्यक्षता कौन करता है? Cabinet committee of security. Option A prime minister, option B है प्रेसिडेंट, ऑप्शन सी है होम मिनिस्टर या फिर ऑप्शन डी है डिफेंस मिनिस्टर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री इसकी अध्यक्षता करते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट है। थ्री हंड्रेड फोर्थ क्वेश्चन है, राज्यसभा के सभापति का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए है राज्यसभा के निर्वाचित और मनोनीत सदस्यों के द्वारा, ऑप्शन बी है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य के द्वारा, ऑप्शन सी संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य, और ऑप्शन डी संसद के साथ साथ राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य के द्वारा राज्यसभा के सभापति का चुनाव किया जाता है, अर्थात राज्यसभा के सभापति उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत सदस्य के द्वारा होता है। थ्री हंड्रेड फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत के कैबिनेट सचिव के बारे में सही कथन चुनें। ऑप्शन ए है वह कैबिनेट सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख होता है। ऑप्शन बी है उन्हें वरीयता की तालिका में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के समान रैंक प्राप्त है। ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वह कैबिनेट सचिवालय का प्रशासनिक प्रमुख होता है। कैबिनेट सचिव के बारे में बताया जा रहा है, ऑप्शन ए राइट है। थ्री हंड्रेड सिक्स क्वेश्चन है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानबे के द्वारा संविधान के निम्नलिखित में से कौन से भाग में या कौन से भाग को संविधान संशोधन में सम्मिलित किया गया था? ऑप्शन ए है भाग तेरह, ऑप्शन बी है भाग नौ, ऑप्शन सी है अनुसूची ग्यारह और ऑप्शन डी है दोनों बी और सी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसमें याद कर लीजिए भाग नौ को और अनुसूची ग्यारह में संशोधन किया गया था, जिसके द्वारा पंचायत के संबंधित विषय को सम्मिलित किया गया। ऑप्शन डी राइट है। थ्री हंड्रेड सेवेंथ क्वेश्चन है, भारतीय संसद द्वारा कार्यपालिका पर नियंत्रण रखने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए संसदीय फोरम, ऑप्शन बी है सलाहकार समितियां, ऑप्शन सी है आधे घंटे की चर्चा या ऑप्शन डी है नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर है ऑप्शन सी आधे घंटे की चर्चा। इसके द्वारा भारत संसद जो है वो कार्यपालिका पर नियंत्रण रखने का प्रयोग करता है, ऑप्शन सी है।
थ्री हंड्रेड एट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को अध्यादेश बनाने की शक्ति के संदर्भ में गलत कथन कौन सा है, उसका चयन कीजिए। ऑप्शन ए है, यह शक्ति संसद की विधायी शक्तियों के समानांतर और व्यापक है। ऑप्शन बी, राष्ट्रपति किसी अध्यादेश को मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही वापस ले सकता है। ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों, या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, यह शक्ति संसद की विधायी शक्तियों के समानांतर और व्यापक है। ये कथन राष्ट्रपति की अध्यादेश के बारे में गलत दी गई है। ऑप्शन ए गलत है, वही राइट आंसर है, बाकी सही दिए गए हैं। थ्री हंड्रेड नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान के भाग नौ की प्रयोज्यता से पूरी तरह छूट प्राप्त है? ऑप्शन ए है नागालैंड, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है मणिपुर और ऑप्शन डी है त्रिपुरा। इसका सही उत्तर देख लीजिए, याद रखिए ऑप्शन ए होगा नागालैंड। तो नागालैंड भाग नौ की जो प्रयोज्यता है इससे पूरी तरह से छूट प्राप्त करता है, ऑप्शन ए राइट है। थ्री हंड्रेड टेंथ क्वेश्चन है, संविधान की सातवीं अनुसूची के संदर्भ में गलत कथन का चयन कीजिए। पहला कथन है, विगत वर्षों के दौरान राज्य सूची के तहत विषय धीरे धीरे कम हो गए हैं। ऑप्शन बी है, सरकारिया आयोग ने सिफारिश की कि सभी अवशिष्ट शक्तियां संसद के पास ही रहें। ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये गलत दिया गया है, बाकी स्टेटमेंट करेक्ट दिए गए हैं, जैसे कि विगत वर्षों के दौरान राज्य सूची के तहत विषय धीरे धीरे कम हो गए हैं, ये करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रपति चुनाव के संदर्भ में गलत कथन का चयन करें। पहला ऑप्शन है, नोटा के प्रावधान राष्ट्रपति चुनाव पर लागू नहीं होते हैं। ऑप्शन बी है, चुनाव में मतदान का तरीका गुप्त मतदान द्वारा होता है। ऑप्शन सी, राष्ट्रपति के चुनाव में केवल संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होते हैं। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर है इसका जो गलत कथन दिया गया है ऑप्शन सी में, राष्ट्रपति के चुनाव में केवल संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होते, गलत दिया गया है। राष्ट्रपति के चुनाव में विधानसभा के भी निर्वाचित, जो राज्यों की विधानसभा हैं उनके भी निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं और उसके साथ साथ दिल्ली और पुदुचेरी की विधानसभा है उसके भी निर्वाचित उसके भी निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं, जो कि सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था। ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला कथन है, वह राज्यसभा की सामान्य प्रयोजन समिति के पदेन अध्यक्ष हैं। बी है, वह राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक में पेटेंट त्रुटियों को ठीक करने के लिए अधिकृत है। सी है, उनका चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के सभी सदस्य खुले मतदान के माध्यम से शामिल होते हैं। ऑप्शन डी है, उपरोक्त में से कोई नहीं।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये कथन गलत दिया गया है कि उनका चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें संसद के सभी सदस्य खुले मतदान के माध्यम से शामिल होते हैं, जबकि भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है और वे संसद के दोनों सदनों के जो सदस्य होते हैं उनकी सहमति से आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली से निर्वाचित होते हैं। ऑप्शन सी गलत है, वही राइट आंसर होगा। बाकी सारे कथन सही दिए गए हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में सही कथन का चयन करें। पहला कथन है, राष्ट्रपति के चुनाव में किसी भी विवाद की जांच और निर्णय लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट ही अधिकृत है। ऑप्शन बी है, एक उम्मीदवार को निर्वाचित होने के लिए कुल डाले गए वैध वोटों में से 506 से अधिक वोट हासिल करने होंगे। ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी है उनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये दोनों ही कथन राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सही दिए गए हैं, इसलिए ऑप्शन सी राइट होगा। थ्री हंड्रेड फोर्टीन क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र अर्थात डायरेक्ट डेमोक्रेसी के संबंध में गलत कथन कौन सा है? पहला है, यह सरकार का एक रूप है जिसमें सभी नागरिक अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से भाग लेते हैं। ऑप्शन बी है, भारत में ग्राम पंचायत को प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण माना जा सकता है। ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। Right answer is option C, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट दिए गए हैं ऑप्शन ए और बी के, इसलिए सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को सम्मिलित करने के लिए बाहरी प्रेरणा किसके संविधान से ली गई है या किस देश के संविधान से ली गई थी? ऑप्शन ए है आयरलैंड, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है जर्मनी और ऑप्शन डी है UK. Right answer is option A Ireland. Next question है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा की प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? ऑप्शन ए है B R Ambedkar, option B है एन गोपालस्वामी, ऑप्शन सी है के एम मुंशी और ऑप्शन डी है बी एन राव। इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, B N Rao नहीं थे। थ्री हंड्रेड सेवनटीन क्वेश्चन है, प्रस्तावना के पाठ में भारत के लोग अपने सभी नागरिकों को किसकी स्वतंत्रता सुरक्षित नहीं करते हैं? ऑप्शन ए है विचार, ऑप्शन बी है पूजा, ऑप्शन सी है विश्वास और ऑप्शन डी है पेशा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसमें पेशा नहीं आएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। थ्री हंड्रेड एटीथ क्वेश्चन है कि भारतीय संघवाद की सबसे अच्छी तरह से व्याख्या की जा सकती है। सारे ऑप्शन देखते हुए सही उत्तर बताइए कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा जो सबसे अच्छी तरह से व्याख्या करेगा भारतीय संघवाद की। ऑप्शन ए है एक संघ स्थापित करने के लिए केंद्र और घटक इकाइयों के बीच एक समझौता। ऑप्शन बी सभी निधियों, कार्यों और पदाधिकारियों के लिए केंद्र पर राज्य सरकार की निर्भरता। ऑप्शन सी राज्य सरकारों को शक्तियों का संवैधानिक हस्तांतरण या फिर ऑप्शन डी संविधान के संघीय सिद्धांतों को एक तरफा रूप से बदलने के लिए केंद्र के पास असाधारण शक्तियाँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राज्य सरकारों को शक्तियों का संवैधानिक हस्तांतरण। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। थ्री हंड्रेड नाइनटीन क्वेश्चन है, निम्न में से क्या उच्च न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार में शामिल नहीं है?
ऑप्शन ए है नागरिकों के मौलिक अधिकारों का प्रवर्तन, ऑप्शन बी है विवाह और तलाक से संबंधित मामले, ऑप्शन सी दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवाद, ऑप्शन डी है विधानमंडल के सदस्यों के चुनाव से संबंधित विवाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच अगर विवाद होता है तो वो सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में शामिल है, ना कि उच्च न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार में, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट होगा। आज के सेट में जो लास्ट क्वेश्चन है वो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी क्वेश्चन है, भारत में निजता के अधिकार के संदर्भ में सही कथन बताना है। ऑप्शन ए है के एस पुट्टस्वामी मामले में निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया है। ऑप्शन बी अनधिकृत फोन टैपिंग निजता के अधिकार का उल्लंघन है। ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट दिए गए हैं मौलिक अधिकार निजता के अधिकार के संदर्भ में। ऑप्शन सी राइट होगा क्योंकि के एस पुट्टस्वामी मामले में निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया और अनधिकृत फोन टैपिंग निजता के अधिकार का उल्लंघन है। ऑप्शन सी राइट है। तो ये हो गया आज के POLITY के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है, कंफ्यूजन है, आप कमेंट करके डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। मैं मिलती हूँ ऐसे ही क्वेश्चन के साथ अगले वीडियो में। अगर आप इन क्वेश्चंस की pdf प्राप्त करना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, अदर कोई कोर्स ज्वाइन करना है, ईजी है, आप study for civil services के माध्यम से अपने कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से एस सी एस का ऐप डाउनलोड करना है और जो भी कोर्स परचेज़ करेंगे ज्ञान सर कूपन कोड है अप्लाई करके ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो study for civil services के द्वारा लेटेस्ट ट्रेंड और पैटर्न को फॉलो करते हुए ज्ञान सर एजुकेशन ऐप है जिस पर कोर्स मिल जाएगा और ज्ञान सर कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो फिफ्टी परसेंट के डिस्काउंट के साथ मात्र सौ रुपये में आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं और मात्र पचास रुपये में टेस्ट सीरीज़ भी दी जा रही है यूपी पुलिस कांस्टेबल की। तो ये हो गई कोर्स से रिलेटेड जानकारी। मैं मिलती हूँ ऐसे क्वेश्चंस के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।